एक बच्चे की किलकारी से घर जिवन्थो उठता है सोचिए यही किलकारी एक साथ तीन बच्चों की हो तो घर की महक क्या होगी ऐसा ही वाक्या हिमाचल परदेश के चम्बा जनपद में पेश आया है एक साथ तीन बच्चे 23 वर्षे सोनिया की गोद में आ गए सलूनी तहसिल के भांदल गाव की सोनिया वा राजखुमार को पुद्रत ने एक बेटी वा दो बेटों की सौगार दी है उससे भी दिल्चस्प ये रहा कि तीनों ही बच्चों का जनम अलग-लग स्थानों पर हुआ ये भी खास बात है कि तीन शिशों का जनम 108 एंबिलेंस में हुआ ट्रिपलेट्स की डिलीवरी बेहदी दुल्डब है अमूमन जुड़वा बच्चों तक की डिलीवरी नॉर्मल नहीं होती लेकिन यहां ट्रिपलेट्स डिलीवरी समान्य कर दी गई सौमवार तड़के तीन बजे के हार सीविल अस्पतार से सोनिया को चमबा रैपर किया गया था रास्ते में सोनिया की गोद में तीन अलग लग स्थानों पर 108 में किलकारियां गुंजी बेटी का जनम तो ठीक मेडिकल कॉलेज के गेट पर ही हुआ खार ही हुआ ca झाल रात को डिलिवरी होई है बहंदर काया всё बबर है। नगी सर इब ठीक से डिलिवरी होई है बहिंदर केहार से रैंफर हो की आए है aynı aasi chi ॥ 1974 २ज में बड़ा राते डिलिवरी होः होई है बढ़ा रिषान प्रिगनेश karateji होता है वह थोड़ा क्रिटिकल है, लाकि तो दोनों ठीक चलाएं, माता तो ठीकी है, नॉर्मल नहीं टाइम से पहले होगी। तीनों नवजाज शिशु चंबा मेडिकल कॉलेज, स्टाफ की आँखों का तारा बने हुए हैं। मेडिकल कॉलेज परशाशन के मताबिक 108 एम्बुलेंस में तीन बार डिलीवरी के दोरान EMT सुनील वा पाइलेट सुरेश मौजूद रहे। वैसे तो 108 वाले EMBुलेंस में परसूती करवाने के माहिर हैं। बेहद ही कम मामलों में जुड़वा बच्चों की डिलीवरी होती है लेकिन यहां अनोखी परसूती हुई। इसकी चर्चा पूरी मेडिकल कॉलेज के अलावा अब शहर में और ही है। बताया जा रहा है कि पहले डिलीवरी मेडिकल कॉलेज से 20 किलोमेटर की दूरी पर हुई। इसके बाद 5 किलोमेटर के सफर के बाद दूसरी किलकारी गुंजी। सबसे आखिर में मेडिकल कॉलेज के गेट पर तीसरी डिलीवरी बेटी की हुई। एक बेटे का वजन एक किलो के आसपास है जबकि दूसरे का तेरा सो ग्राम है बेटे का वजन नो सो पचासते ग्राम है नवजाज शिशों को स्पेशल केर यूनिट में रखा गया है संभव है कि 108 एम्बुलेंस के इतिहास में ये मामला अपनी तरह का पहला ही होगा चंबर से ब्यूरो रिपोर्ट